नमस्कार साथियों, फटाफट से देख लेते हाल ही की कुछ ताज़ा अपडेट्स को। आज की पहली अपडेट जिसमें आप देख पा रहे हैं कि चीनी बीमारी के संक्रमण से बचने के लिए प्रदेश सरकार ने किसानों के लिए बड़ा फैसला लिया है। जी हाँ, खरीफ 2019 के सहकारी अल्पकालीन फसली ऋणों की वसूली अवधि राजस्थान सरकार ने 31 मार्च से बढ़ाकर अब 30 जून कर दी है। अथवा खरीफ फसली ऋण लेने की तिथि से एक वर्ष जो भी पहले हो तब तक के लिए राजस्थान सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए इसकी तिथि को बढ़ा दिया। इस संबंध में आपको बता दें, विभाग ने आदेश भी जारी कर दिए हैं कि कोरोना वायरस की महामारी के चलते किसानों को ऋण जमा कराने में परेशानी आ रही थी, जिसको देखते हुए सीएम गहलोत ने ये बड़ा फैसला लिया है और त्वरित निर्णय लेने का आदेश भी दिया है। अगली बड़ी अपडेट जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि भारत के साथ ही अब राजस्थान में भी चीनी बीमारी के संक्रमण का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है और पॉजिटिव मरीजों की संख्या का आंकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है। आपको बता दें, ताज़ा अपडेट्स के मुताबिक राजस्थान में भी इससे संक्रमित लोगों की संख्या 46 पहुंच गई है। वहीं आज दो और नए संक्रमित मरीज पाए गए, जिनमें एक मरीज की भीलवाड़ा में मौत होने की खबर भी आ रही है। आपको बता दें, गुरुवार को भीलवाड़ा जिले में दो कोरोना पॉजिटिव लोगों की मौत हो गई थी। इसी को देखते हुए प्रशासन काफ़ी गंभीरता से इसको ले रहा है और शुक्रवार के दिन आज भी ताज़ा अपडेट के मुताबिक जयपुर के लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण, क्योंकि जयपुर के रामगंज इलाके से एक शख्स को और पॉजिटिव पाया गया, जिसके बाद उसके संपर्क में आए लोगों की प्रशासन सूची तैयार करने में लगा हुआ है। आपको बता दें कि राजस्थान के भीलवाड़ा में इस संक्रमण में पॉजिटिव केस के सर्वाधिक मामले पाए गए हैं। अभी तक कुल बात करें तो दो हज़ार एक सौ बानवे केस नेगेटिव आए हैं। टोटल 2325 लोगों के सैंपल लिए जा चुके हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें, इसी के साथ में चीनी बीमारी के कहर के साथ राजस्थान में आपदा की भी कमी नहीं है। गुरुवार रात कुदरत ने जमकर कहर बरपाया और झालावाड़ जिले की तस्वीर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ओलावृष्टि से जहां किसानों की फसलों को काफ़ी नुकसान भी हुआ है और इसी के साथ में दर्जनों कस्बों में तेज रफ्तार से हवाएं भी चली, जिसके चलते किसानों की फसल में काफ़ी नुकसान की खबर भी आ रही है। ऐसी खबर मिल रही है कि ओलावृष्टि से किसानों की काफ़ी फसल को पूर्णतः बर्बाद भी कर दिया है, जिससे कच्चे और पक्के मकानों की दीवारें भी धराशायी हो गई है। रुक करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का, जिसमें बड़ी खबर आ रही है राजस्थान संविदा नर्सेज कर्मचारियों की, जहां पर जेएलएन अस्पताल की बड़ी खबर है। आपको बता दें, जहां पर मरीजों का इलाज करने से संविदा नर्सेज कर्मचारियों ने विरोध प्रदर्शन किया। संविदा कर्मियों का आरोप है कि जो परमानेंट कर्मचारी है उनकी जगह संक्रमित वार्ड में उन कर्मचारियों को ही ड्यूटी पर तैनात किया जा रहा है। सभी राज्य सरकार से संविदा कर्मियों को अब नियमित करने की मांग की जा रही है, जिसके चलते संविदा कर्मियों के नेताओं का कहना है कि देश और दुनिया इस चीनी बीमारी जैसी भयंकर बीमारी का सामना कर रही है, ऐसे में जिला प्रशासन उनके साथ भेदभाव कर रहा है। रुक करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का, जिसमें देश भर में लॉकडाउन के चलते जो भी प्रशासन और प्रधानमंत्री के आदेशों की पालना नहीं कर रहा है उनके खिलाफ प्रशासन सख्ती से पेश आ रहा है। और ऐसे में जैसा आप तस्वीरों में देख पा रहे हैं कि पुलिस प्रशासन ने ऐसे लोगों के खिलाफ सख्ती बरती और उनको दंडित भी किया गया। इसी के साथ रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का, जो कि बीकानेर से आ रही है। आपको बता दें, सॉरी चूरू की है ये खबर। आपको बता दें चूरू जिले की बीदासर तहसील के ढाणी कालेरा गांव की ये तस्वीर है, जिसमें आप देख पा रहे हैं गुरुवार शाम करीब छः बजे एक तीन वर्ष का बच्चा जो कि इस बोरवेल में खेलते हुए गिर गया था। ये तस्वीर है राजस्थान के चूरू जिले की, जहां कालेरा गांव में एक तीन वर्ष का मासूम सुभाष जाट इस बोरवेल में गिर गया, जिसमें आपको बता दें एसडीआरएफ की बीकानेर और एनडीआरएफ अजमेर की रेस्क्यू टीम लगातार मशक्कत में है और मासूम को बाहर निकालने में लगी हुई। बताया जा रहा है कि मासूम के परिजन खेत में मेथी की फसल कटाई कर रहे थे और मासूम सुभाष उसके पास खेल रहा था। बोरवेल की मोटर खराब होने के कारण दो दिन पहले ही बोरवेल से पाइप और मोटर को बाहर निकाला गया था और मोटर ठीक करने के लिए उसको भेज रखा था, जिसके चलते ये बोरवेल खुले था, जिसमें ये मासूम गिर गया। प्रशासन इसको निकालने में लगा हुआ है। बात करते हैं आज की अगली बड़ी खबर की। आपको बता दें लगातार चीनी बीमारी के संक्रमण के मामले राजस्थान में बढ़ते जा रहे हैं और राजस्थान में भी अब इनकी संख्या छियालीस पहुंच गई है, जबकि इस वायरस की चपेट में आने से 24 घंटे के अंदर ही भीलवाड़ा में दो लोगों की मौत का मामला भी सामने आ रहा है। इसी के साथ बात करते हैं आज की अगली बड़ी खबर की, जिसमें आपको बता दें कि पूरे देश भर में रामायण के जितने भी फैन हैं उनके लिए अच्छी खबर आ रही है। केंद्र सरकार ने लोगों को 21 दिन तक बोर ना हो और लगातार उनका मनोरंजन हो, इसके लिए केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बड़ा ऐलान किया है, जिसमें दूरदर्शन पर रामानंद सागर की रामायण का प्रसारण फिर से शुरू किया जा रहा है। जी हाँ, इस संबंध में प्रकाश जावड़ेकर ने ट्वीट कर अपने ट्वीट हैंडल पर यह जानकारी दी है, जिसमें कहा है कि जनता की मांग पर कल शनिवार 28 मार्च से रामायण का पुनः प्रसारण डीडी नेशनल पर किया जाएगा। पहला एपिसोड सुबह नौ बजे और इसी का दूसरा एपिसोड रात नौ बजे दिखाया जाएगा। आपको बता दें 28 मार्च से इसका प्रसारण शुरू करने जा रहा है।
रुक करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का, जिसमें चीनी बीमारी के बीच आरबीआई गवर्नर शशिकांत दास ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि इस के संकट के चलते आरबीआई की बैठक बुलाई गई है और उन्होंने अपनी रेपो रेट में पिचाहत्तर बेसिस पॉइंट की कटौती का बड़ा ऐलान किया है, जिसके चलते अब रेपो रेट चार दशमलव चार हो गई है। इसका असर सीधा सीधा ईएमआई पर पड़ेगा, अर्थात यदि आपके लोन से संबंधित कोई ईएमआई है तो उस पर इसका सीधा असर देखने को मिलेगा और ईएमआई दरों में काफ़ी कमी भी आने वाले दिनों में आपको देखने को मिलेगी। तो साथियों, ये थी हाल ही की कुछ ताज़ा अपडेट्स। उम्मीद है वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई। वीडियो यदि पसंद आई, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर ही हमारी मेहनत का परिणाम होता है। इसी प्रकार की ताज़ा अपडेट्स आप तक लगातार पहुंचते रहें, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आप प्रत्येक ताज़ा अपडेट से लगातार जुड़े रहे। आज की वीडियो में साथियों बस इतना ही। नमस्कार।